तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे UP triple S C video का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर, जो कि दोस्तों 22 दिसंबर 22 दिसंबर 2018 को ये पेपर कंडक्ट हुआ था शिफ्ट टू में। कब? शिफ्ट टू में ये पेपर कंडक्ट हुआ था, जिसका बुकलेट सेट जो है दोस्तों वो बीबी है, ठीक है। ये बीबी बुकलेट सेट वाला क्वेश्चन पेपर है, जिसमें दोस्तों डेढ़ सौ टोटल क्वेश्चन आए हुए थे, पचास हिंदी से, पचास रीजनिंग से और पचास जी के सेक्शन से क्वेश्चन पूछे गए थे। तो टोटल डेढ़ सौ क्वेश्चन इस वीडियो में मैं सॉल्व करवाने वाला हूँ। तो दोस्तों वीडियो पर आप लोग लास्ट तक बने रहिएगा और इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा, ताकि दोस्तों आप लोगों को एक अनुमान लग सके कि किस टाइप का क्वेश्चन आता है UP triple S C video के पेपर में। तो चलिए यहाँ पर दोस्तों एक एक करके देखते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों जो पहला सेक्शन है वो हिंदी सेक्शन से है, ठीक है। तो यहाँ पर चलिए एक एक करके देखते हैं। तो यहाँ पर पहला जो क्वेश्चन पूछा गया था, थोड़ा सा जूम कर लेते हैं इसको ताकि आप लोगों को क्लियर दिखाई दे। यहाँ पर जो पहला क्वेश्चन पूछा गया था, निम्नलिखित शब्दों में से तत्सम शब्द को पहचानिए। अब मैं बता दूं दोस्तों, तत्सम मीन्स क्या होता है, जो संस्कृत के समान हो, ठीक है, तत्सम उसको बोलते हैं। और तद्भव मीन्स क्या होती है, जो संस्कृत के समान ना हो, ठीक है। तो तत्सम को पहचानना है यहाँ पर। तो यहाँ पर देखिए कौन संस्कृत के समान लग रहा है, कोयल दिया है, कुकुर दिया है, लाख दिया है और भीतर दिया है, ठीक है। तो यहाँ पर जो कुकुर है वो संस्कृत के समान दिख रहा है, ठीक है, कुकुर, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों तत्सम यही हो जाएगा, तत्सम शब्द। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ओके। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन था, निम्नलिखित शब्दों में से तद्भव शब्द को पहचानिए। तद्भव मैंने बताया जो संस्कृत के समान ना हो। तो यहाँ पर आप लोग देखिए कौन सा संस्कृत के समान नहीं है। तो यहाँ पर चार ऑप्शन थे, आलस, कुष्ठ, अंधकार और उल्लास, ठीक है। तो यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों आप लोगों का ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। ये संस्कृत के समान नहीं है, बाकी ये कुष्ठ, अंधकार और उल्लास ये संस्कृत के समान, मतलब ये तत्सम है, ठीक है। तो तद्भव कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए, इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा आलस, ओके। उसके बाद से दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, निम्नलिखित शब्दों में अर्ध तत्सम शब्द को पहचानिए, ठीक है। अर्ध तत्सम शब्द को पहचानना है। तो यहाँ पर रात्रि दिया है, दही दिया है, बच्चा दिया है और कान दिया है। तो इसमें जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो हो जाएगा दही, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन था, निम्नलिखित शब्दों में से विदेशी शब्द को पहचानिए। ग्लास, अचल, आश्चर्य और छाता, ठीक है। तो विदेशी शब्द जो हो जाएगा इसमें से दोस्तों, इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो हो जाएगा ग्लास, ठीक है। ये एक विदेशी शब्द है, ठीक है, ग्लास। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद से चलिए नेक्स्ट देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, यहाँ पर एक मिनट क्वेश्चन था, निम्नलिखित विशेषणों में से संज्ञा को पहचानिए। चार ऑप्शन थे, यहाँ पर जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो हो जाएगा अनुशासन, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर था। उसके बाद से दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, आपकी सब राह देख रहे हैं रेखांकित शब्द, मतलब कि ये जो रेखांकित शब्द है उसमें कौन सा सर्वनाम है, प्रश्नवाचक सर्वनाम, संबंधवाचक सर्वनाम, निश्चयवाचक सर्वनाम या निजवाचक सर्वनाम। तो यहाँ पर आप दिख रहा है तो आप क्या होता है, निजवाचक सर्वनाम होता है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी जो है वो बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का, ओके। नेक्स्ट देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, निम्नलिखित शब्दों में से विशेषण को पहचानना है, ठीक है। तो मजहब, नैतिक, पीड़ा या अज्ञान। तो इसमें से जो विशेषण हो जाएगा दोस्तों वो होगा दोस्तों आप लोगों का नैतिक। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी जो है इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर था।
उसके बाद से नेक्स्ट क्वेश्चन था, उसे धीरे धीरे लिखने की आदत है, रेखांकित शब्द क्या है? क्रिया विशेषण, क्रिया, सर्वनाम या संज्ञा। तो यहाँ पर जो ये आप लोगों का जो रेखांकित शब्द है धीरे धीरे, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा आप लोगों का? क्रिया विशेषण। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए जो है इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर था। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन था, वह पढ़ता है लेकिन बात भी बहुत करता है, व्याकरण की दृष्टि से रेखांकित शब्द को पहचानना है। मतलब कि ये लेकिन जो है वो क्या है? क्रिया विशेषण है, अव्यय है, सर्वनाम है या संज्ञा है। तो यहाँ पर जो राइट आंसर होगा दोस्तों इस क्वेश्चन का वो हो जाएगा अव्यय। तो लेकिन क्या हो जाएगा? अव्यय। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। ओके, उसके बाद से नेक्स्ट पूछा गया था, रविवार है वह घर पर ही रहेगा, रेखांकित शब्द। यहाँ पर भी रेखांकित शब्द को ही पहचानना है, ठीक है। सर्वनाम ये है कि प्रत्यय है कि निपात है या उपसर्ग है। तो इस क्वेश्चन का जो बिल्कुल राइट आंसर था दोस्तों वो हो जाएगा निपात, ठीक है। जो ही है वो क्या है? निपात है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी जो है इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन वही रेखांकित वाले, आकाश में चंद्रमा चमक रहा है, रेखांकित शब्द का पर्यायवाची नहीं है। यहाँ पर पूछा है पर्यायवाची मतलब तीन पर्यायवाची होंगे, एक जो है वो पर्यायवाची नहीं है, उसी को ढूंढना है। तो यहाँ पर व्योम दिया है, गगन दिया है, रसाल दिया है और नभ दिया है, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी रसाल, ठीक है। आकाश का जो पर्यायवाची होता है व्योम भी होता है, गगन भी होता है, नभ भी होता है, ठीक है, लेकिन रसाल नहीं होता है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी रसाल जो है इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन था, संतोष महाधन है, रेखांकित शब्द का सटीक विलोम होगा असंतोष, अस्वीकार, असहयोग, असार, ठीक है। तो यहाँ पर जो राइट आंसर होगा दोस्तों संतोष महाधन है, रेखांकित शब्द मतलब संतोष का विलोम क्या होगा, तो यहाँ पर संतोष का जो विलोम हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा असंतोष। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए जो है इस क्वेश्चन का जो है बिल्कुल राइट आंसर था। उसके बाद से नेक्स्ट देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन था, युग्म शब्द की कौन सी जोड़ी सही है। चार ऑप्शन थे, न्याय, अन्याय, धरा, पृथ्वी, अचल, अचला, मान, अपमान। तो यहाँ पर जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी अचल, अचला, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा option number C right answer हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन था, दूसरों की बातों में दखल देना एक ही शब्द में क्या होगा, हस्तक्षेप, आक्षेप, दूरदर्शी, उपकारी। तो दूसरों की बात में कोई अगर दखल दे रहा है तो उसको बोलते हैं हस्तक्षेप। तो ऑप्शन नंबर ए जो है इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर था। ओके, उसके बाद से नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, मुंबई के निकट पूना है, रेखांकित शब्द क्या है, ठीक है। तो यहाँ पर जो निकट है, ठीक है, ये क्या है पूछा है, समुच्चय बोधक शब्द है या संबंध सूचक शब्द है या सर्वनाम है या संज्ञा है। तो ये जो है दोस्तों जो रेखांकित शब्द है निकट, ये आप लोगों का हो जाएगा संबंध सूचक जो है शब्द है। तो ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन था, माता पिता अपने बच्चों के लिए, यहाँ पर जो के लिए है, कड़ी मेहनत करते हैं, रेखांकित शब्द का क्या अर्थ होगा, विशेषण, परसर्ग, सर्वनाम या संज्ञा। तो यहाँ पर जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो हो जाएगा परसर्ग। तो ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर था।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन था, वचन की दृष्टि से कौन सा जोड़ा सही नहीं है? लता लताएं, घोड़ा घोड़े, किताब किताबें, सखी सखियाँ। तो यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों इस क्वेश्चन का वो हो जाएगा सखी सखियाँ, ठीक है, ये नहीं सही है। बाकी ये वचन की दृष्टि से ये सारे सही हैं, लता लताएं, घोड़ा घोड़े, किताब किताबें, ठीक है। बाकी ये डी वाला ऑप्शन गलत है, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी जो है वो बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन था, जिस वाक्य में कर्म के अनुसार क्रिया में परिवर्तन होता है उस वाक्य को कहते हैं, ठीक है, कृतवाच्य, कर्मवाच्य, भाववाच्य या संयुक्तवाच्य। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर था दोस्तों वो था कर्मवाच्य। तो ऑप्शन नंबर बी जो है इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ओके, तो नेक्स्ट क्वेश्चन था, निम्नलिखित वाक्यों में से भविष्यत काल को पहचानना है। भविष्यत मतलब जिसके लास्ट में गा गी गे लगा हो, ठीक है। तो यहाँ पर चेक कर लीजिए किसमें लगा है। तो यहाँ पर सी वाले ऑप्शन में मैं कल घूमने जाऊंगी, ये आप लोगों का भविष्यत काल हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर सी जो है ये इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर था। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन था, मध्यम पुरुष तू का सही बहुवचन होगा, मतलब कि तू का सही बहुवचन क्या होगा? आप लोग, तुम लोग, हम लोग या ये लोग। तो इसका जो सही बहुवचन होगा वो हो जाएगा तुम लोग। तो ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर था। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था दोस्तों, जिस वाक्य में इसलिए और क्योंकि, लेकिन, परंतु आदि समुच्चय बोधक शब्द जुड़ते हैं उस वाक्य को कहते हैं, मतलब इसलिए और क्योंकि, लेकिन, परंतु आदि समुच्चय बोधक जिसमें जुड़ते हैं उस वाक्य को क्या कहते हैं, ये पूछा गया है। संयुक्त वाक्य, मिश्र वाक्य, सरल वाक्य या विधान वाक्य। तो यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों उसको बोल, वो हो जाएगा संयुक्त वाक्य। ऑप्शन नंबर ए जो है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। उसके बाद से नेक्स्ट पूछा गया था, बच्चे खेल रहे हैं अर्थ के आधार पर वाक्य का प्रकार बताइए। प्रश्नवाचक है, निद विधान वाक्य है या निषेधात्मक वाक्य है या आज्ञावाचक वाक्य है। तो यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों इस क्वेश्चन का वो हो जाएगा विधान वाक्य, ऑप्शन नंबर बी। बच्चे खेल रहे हैं ये विधान वाक्य हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन था, तुमको मुझे पढ़ाना है, अशुद्ध अंश को पहचानिए। तुमको मुझे पढ़ाना है तो तुमको होगा कि मुझे या पढ़ाना या है, तो इसमें कौन सा अशुद्ध अंश होगा, तो वो हो जाएगा आप लोगों का तुमको। यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए जो है वो बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद से नेक्स्ट था, मुझे बाहर जाना है, रेखांकित चिन्ह को पहचानिए, ठीक है। तो पूर्ण विराम यहाँ पर जो ये है इसको पहचानना है, तो ये पूर्ण विराम है या प्रश्नवाचक चिन्ह है या अल्प विराम है या लाघव चिन्ह है, ठीक है। तो यहाँ पर जो ये चिन्ह दिख रहा है ये पूर्ण विराम है, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए जो है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। ओके, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन था, किसी पद, उपवाक्य आदि की विशेषता दिखाने के लिए शब्द के नीचे एक रेखा खींचते हैं उसे कहते हैं प्रश्नवाचक चिन्ह, अधोरेख चिन्ह, कोष्ठक चिन्ह या तिर्यक चिन्ह। तो यहाँ पर जो इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर होगा उसे बोलते हैं अधोरेख चिन्ह, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी जो है इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर था। चलिए नेक्स्ट देखते हैं।
नेक्स्ट था, उसने तो मेरी आंखें खोल दी, यहाँ रेखांकित शब्द है तो इसका मुहावरे का अर्थ क्या होगा, आंखें खोल दी का, ठीक है। तो यहाँ पर जो मुहावरे का अर्थ होगा भ्रम को दूर करना, किसी बात पर ध्यान न देना, स्वागत के लिए राह देखना, अंधकार दूर करना। तो यहाँ पर आंखें खोल दी इसका मतलब भ्रम को दूर कर दी, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए जो है इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर था, ठीक है। उसके बाद से नेक्स्ट क्वेश्चन था, आग लगने पर कुआं खोदना लोकोक्ति का सही अर्थ होगा जल्दी से कार्य करना, संकट के समय बचाव के लिए सोचना, मुसीबत आने से घबरा जाना, कुआं खोदकर पुण्य कमाना। तो यहाँ पर जो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, संकट के समय बचाव के लिए सोचना, ठीक है। ये आग लगने पर कुआं खोदने का सही अर्थ है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन था, पृथ्वी, ग्रहों, तारों आदि का स्थान वाक्यांश के लिए उचित शब्द होगा समंदर, अंतरिक्ष, धरती या विश्व, ठीक है। तो यहाँ पर पृथ्वी, ग्रहों, तारों आदि का जो स्थान है इसकी इस वाक्यांश के लिए उचित जो शब्द होगा दोस्तों वो हो जाएगा आप लोगों का अंतरिक्ष। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर था। ओके, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, निम्नलिखित में से समानार्थी जोड़ी को स्पष्ट कीजिए। पार्वती, माहेश्वरी, व्यवहारिक, अव्यवहारिक, शेर, शेरनी, लड़का, लड़के। तो समानार्थी जोड़ी जो है दोस्तों यहाँ पर वो हो जाएगा आप लोगों का ऑप्शन नंबर ए पार्वती माहेश्वरी, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। उसके बाद से नेक्स्ट क्वेश्चन था, पूर्वी हिंदी क्षेत्र में कौन सी बोली नहीं बोली जाती है? अवधी, छत्तीसगढ़ी, जयपुरी, बघेली, ठीक है। तो यहाँ पर अवधी भी बोली जाती है, छत्तीसगढ़ी भी बोली जाती है, बघेली भी बोली जाती है, लेकिन जयपुरी नहीं बोली जाती है। तो ये ऑप्शन नंबर सी जो है वो बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। उसके बाद से नेक्स्ट पूछा गया था, हिंदी भाषी राज्य के अंतर्गत कौन सा राज्य नहीं है? उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड या महाराष्ट्र। तो यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों महाराष्ट्र, ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन था, रामचरितमानस के रचयिता कौन है? गोस्वामी तुलसीदास, सूरदास, मीराबाई, संत तुकाराम। तो यहाँ पर रामचरितमानस के जो लेखक हो जाएंगे दोस्तों, रचयिता हो जाएंगे, वो हो जाएंगे गोस्वामी तुलसीदास जी, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए जो है वो बिल्कुल राइट आंसर था इस क्वेश्चन का। नेक्स्ट था, अंग्रेजी का हिंदी अनुवाद लिखिए, सही अनुवाद स्पष्ट कीजिए। यहाँ पर अंग्रेजी वर्ड दिए गए हैं, ठीक है, सेंटेंस, ठीक है, इसका सही अनुवाद करना है। तो यहाँ दिया गया है disaster to environment is the biggest problem, ठीक है। तो यहाँ पर इसका मतलब क्या हो जाएगा, तो इसका मतलब जो होगा दोस्तों, यहाँ पर दिया गया है प्रदूषण से बचना चाहिए, पर्यावरण को हानि पहुँचाना आज की बड़ी समस्या है, ध्वनि प्रदूषण हमारी समस्या है, प्रदूषण एक समस्या है, ठीक है। तो यहाँ पर जो राइट आंसर इसका हो जाएगा वो हो जाएगा पर्यावरण को हानि पहुँचाना आज की बड़ी समस्या है, ये disaster to environment is the biggest problem का अर्थ हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद से दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था यहाँ पर, शिक्षा मनुष्य जीवन की नींव है, सही अनुवाद लिखिए। अब हिंदी में दिया गया है, ठीक है, इसको अंग्रेजी में बदलना है, ठीक है। तो शिक्षा मनुष्य जीवन की नींव है, तो इसका यहाँ पर दिया गया है education is necessary for all, उसके बाद से education is the foundation of our life, उसके बाद से education lead to better nation, primary education must be free for all, ठीक है। तो शिक्षा मनुष्य जीवन की नींव है, इसका सही जो अनुवाद होगा इंग्लिश में, ठीक है, वो हो जाएगा आप लोगों का, हो जाएगा education is the foundation of our life, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर था। उसके बाद से यहाँ पर दिया गया है निम्नलिखित गद्यांश को पढ़कर पूछे गए प्रश्नों का उत्तर दीजिए। हिंदी साहित्य इतिहास को चार भागों में बांटा गया है, ठीक है। तो कौन कौन से यहाँ पर दिया गया, चार भागों में बांटा गया, आदिकाल, भक्तिकाल, रीतिकाल, आधुनिक काल, बिल्कुल सही, ठीक है। उसके बाद से यहाँ पर गद्यांश दिया गया है, यहाँ पर गद्यांश दिया गया है, देख लीजिए आप लोग। यहाँ पर भक्तिकाल के संत कवि सूरदास जी को कौन नहीं जानता, ठीक है। तो यहाँ पर जो है गद्यांश दिया है, आप लोग इसको पॉज करके पढ़ लीजिएगा, ठीक है। और मैं यहाँ पर आंसर बता रहा हूँ केवल, ठीक है, ताकि वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो, ठीक। तो यहाँ पर जो इस गद्यांश पर बेस्ड जो पहला क्वेश्चन था वो था हिंदी साहित्य के इतिहास को कितने भागों में बांटा गया है। जब आप लोग गद्यांश को पढ़े रहेंगे तो आप लोग इसका आंसर जो है आसानी से दे सकेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर जो इसका आंसर होगा दोस्तों वो हो जाएगा आप लोगों का चार। तो ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर था। हिंदी साहित्य को इतिहास, हिंदी साहित्य के इतिहास को चार भागों में बांटा गया है, ओके। उसके बाद से दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन इसी गद्यांश पर बेस्ड, सूरदास जी कौन से काल के संत कवि हैं? भक्ति काल, आदिकाल, आधुनिक काल, रीति काल, ठीक है। तो जो यहाँ पर सूरदास जी हैं वो किस काल के कवि हैं? तो वो हैं दोस्तों भक्ति काल के। तो ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन इसी गद्यांश पर बेस्ड है दोस्तों, निम्नलिखित रचनाओं में से कौन सी रचना सूरदास जी की नहीं है? रमैनी, सूरसारावली, सूरसागर, साहित्य लहरी, ठीक है। तो सूरदास जी की कौन सी रचना नहीं है ये पूछा गया है। तो यहाँ पर जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो हो जाएगा रमैनी। बाकी ये सूरसावली, सरावली, सूरसागर, साहित्य लहरी ये सूरदास जी की रचनाएं हैं, ठीक है, रमैनी नहीं है। तो ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था सूरदास के पदों में कौन सा रस नहीं पाया जाता है? श्रृंगार रस, वात्सल्य रस, शांत रस, भयानक रस, ठीक है। जो सूरदास के पद हैं, ठीक है, उसमें कौन सा रस नहीं पाया जाता है? तो इसमें दोस्तों यहाँ पर जो भयानक रस है ये नहीं पाया जाता है। बाकी ये तीनों श्रृंगार रस, वात्सल्य रस, शांत रस, ये तीनों पाए जाते हैं, लेकिन भयानक रस नहीं पाया जाता है। तो ऑप्शन नंबर डी जो है वो बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। नेक्स्ट क्वेश्चन, आधे अधूरे किस विधा की रचना है? कविता, कहानी, नाटक, उपन्यास। तो यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा आधे अधूरे, ये नाटक विधा की रचना है। तो ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर नेक्स्ट देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था जयद्रथ वध किसकी रचना है? जयशंकर प्रसाद, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, मैथिली शरण गुप्त, महादेवी वर्मा। तो जयद्रथ वध जो है ये किसकी रचना है? तो ये दोस्तों है मैथिली शरण गुप्त की रचना, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर होगा। नेक्स्ट चलिए देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन था निम्नलिखित में से छायावादी रचनाकार कौन है? नागार्जुन, मुक्तिबोध, सुमित्रा नंदन पंत, त्रिलोचन शास्त्री। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा सुमित्रा नंदन पंत। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हिंदी साहित्य को कितने कालखंडों में विभक्त किया गया है? दो, चार, पाँच या तीन। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा चार। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर था।
ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन था, मच्छरों के प्रकोप के संबंध में शिकायत पत्र लिखना हो तो किसे लिखेंगे? माननीय स्वास्थ्य अधिकारी को लिखेंगे कि प्रधानमंत्री जी को लिखेंगे या माननीय प्रधानाध्यापक जी को या माननीय शिक्षा अधिकारी जी को? तो यहाँ पर मच्छर के प्रकोप के संबंध में शिकायत पत्र लिखना है तो जाहिर सी बात है स्वास्थ्य से रिलेटेड किसी अधिकारी के पास लिखेंगे। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा इसका, माननीय स्वास्थ्य अधिकारी को लिखेंगे। तो इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन था, जिनका उच्चारण स्वतंत्रता से होता है और जो व्यंजन के उच्चारण में सहायक होते हैं उसे कहते हैं संज्ञा, स्वर, व्यंजन या विसर्ग। तो उसे बोलते हैं दोस्तों यहाँ पर स्वर। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी जो है वो बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। तो नेक्स्ट क्वेश्चन था, छोटी ई, बड़ी ई, च, छ, ज, झ, ई आदि का उच्चारण किससे होता है? चार ऑप्शन थे, कंठ से, मूर्धन्य से, तालव्य से, ओष्ठ से। तो यहाँ पर जब आप लोग इसका उच्चारण खुद से करोगे तो आप लोगों को पता चल जाएगा कि किससे ये ध्वनि निकल रही है। कंठ मीन्स होता है जो गले से निकलता हो, गले से, ठीक है, उसको कंठ से बोलते हैं। मूर्धन्य मतलब जीभ से, तालव्य ऊपर जो मुंह की जो ऊपरी छत होता है तालु उसको बोलते हैं, ओष्ठ मतलब होठ से। तो ये किससे निकलता है? तो ये निकलता है दोस्तों तालव्य से। तो ऑप्शन नंबर सी जो है इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन था, एक से अधिक वर्णों के मेल को कहते हैं अक्षर, स्वर, व्यंजन या अनुस्वार। तो एक से अधिक वर्णों के मेल को क्या कहते हैं दोस्तों? तो उसे बोलते हैं अक्षर। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट आंसर था इस क्वेश्चन का। नेक्स्ट क्वेश्चन था, निम्नलिखित शब्दों में से स्वर संधि को पहचानिए, पुस्तकालय, सदगति, दिग्दर्शन, उज्ज्वल। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा, जो स्वर संधि होगा दोस्तों, वो हो जाएगा पुस्तकालय। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, मुंबई में गगनचुंबी इमारतें बहुत हैं, रेखांकित शब्द में कौन सा समास समाहित है? तत्पुरुष समास, कर्मधारय समास, द्विगु समास या अव्ययी भाव समास। ये जो गगनचुंबी है इसमें कौन सा समास छुपा है? ठीक है, तो इसमें जो समास छुपा है दोस्तों वो छुपा है तत्पुरुष समास। तो गगनचुंबी क्या हो जाएगा? तत्पुरुष समास। तो ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन था, हमें अपशब्द नहीं बोलना चाहिए, व्याकरण की दृष्टि से रेखांकित शब्द क्या है? ये जो अपशब्द है रेखांकित शब्द, ये व्याकरण की दृष्टि से क्या है? विशेषण है, संज्ञा है, उपसर्ग है या अव्यय है? ठीक है, तो ये है दोस्तों उपसर्ग। तो ऑप्शन नंबर सी जो है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हिंदी से जो लास्ट क्वेश्चन था ये था दोस्तों, अफसोस मैं नहीं जा सका, रेखांकित शब्द का अव्यय का प्रकार बताइए। तो संबोधन सूचक अव्यय है, शोक सूचक अव्यय है, आश्चर्य सूचक अव्यय है या हर्ष सूचक अव्यय है। अफसोस यहाँ पर लगा है तो यहाँ पर जाहिर सी बात है दुख व्यक्त किया जा रहा है, ठीक है, शोक व्यक्त किया जा रहा है, तो यहाँ पर शोक सूचक अव्यय होगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर था, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों हिंदी के टोटल 50 क्वेश्चन मैंने इस वीडियो में सॉल्व करवाया, ठीक है। अब चलिए नेक्स्ट देखते हैं। तो सामान्य बुद्धि परीक्षण जो नेक्स्ट सेक्शन है मतलब रीजनिंग से, ठीक है, तो इसको देखने के पहले दोस्तों हम लोग जीके सेक्शन से आए हुए 50 क्वेश्चन को पहले देख लेते हैं, उसके बाद से रीजनिंग सेक्शन से 50 क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो चलिए पहले जीके सेक्शन से देखते हैं।
तो ये रहा दोस्तों आप लोगों का जीके सेक्शन से 50 क्वेश्चन। चलिए एक एक करके देखते हैं। तो यहाँ पर थोड़ा मैं जूम कर लेता हूँ ताकि क्लियर दिखाई दे आप लोगों को। तो पहला क्वेश्चन जो जीके से था वो था दोस्तों, भारत में वंदे मातरम पत्रिका की स्थापना किन्होंने की थी? गणेश शंकर विद्यार्थी, रामानंद चटर्जी, अरविंद घोष या बिपिन चंद्र पाल। तो यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अरविंद घोष ने की थी। ठीक है, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद से नेक्स्ट था, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के प्रसिद्ध नेताओं में से एक तात्या टोपे को अंग्रेजों ने अठारह सौ उनसठ में कहाँ पर फांसी दे दी थी? झांसी, शिवपुरी, कानपुर या सागर। तो इनको जो फांसी दी गई थी दोस्तों वो दी गई थी शिवपुरी में। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी जो है इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन था, चंद्रमा का आकार पृथ्वी के आकार का लगभग है एक one by third, one by four, one by five, one by six. तो कितना भाग है? ठीक है, आ, कितना है इसका आकार, चंद्रमा का आकार पृथ्वी के आकार का लगभग कितना है? तो वो है दोस्तों वन बाई फोर। ठीक है, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन था, नासा के अनुसार सूर्य के बाद पृथ्वी के निकटतम सितारा कौन सा है? तो जो सूर्य के बाद पृथ्वी का निकटतम सितारा है दोस्तों वो है आप लोगों का प्रॉक्सिमा सेंचुरी। तो ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट था, रोहतांग दर्रा भारत के किस राज्य में स्थित है? तो जाहिर सी बात है दोस्तों जो रोहतांग दर्रा है वो भारत के किस राज्य में स्थित है? तो वो है दोस्तों हिमाचल प्रदेश में। तो नेक्स्ट क्वेश्चन था, रोहतांग दर्रा भारत के किस राज्य में स्थित है? तो ये तो आप लोगों को पता ही होगा, रोहतांग दर्रा दर्रों से रिलेटेड क्वेश्चन। ठीक है, तो रोहतांग दर्रा जो है दोस्तों वो भारत के हिमाचल प्रदेश राज्य में स्थित है। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन था, कौन सा जलकाय अंडमान द्वीपों को निकोबार द्वीपों से अलग करता है? छः डिग्री चैनल, आठ डिग्री चैनल, नौ डिग्री चैनल, दस डिग्री चैनल। तो यहाँ पर दोस्तों जो टेन डिग्री चैनल है वो बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा option number D. Next question था, पटाखा किस देश की मुद्रा है? Panama, Laos, Macau, Mexico. तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा मकाऊ। ठीक है, ये पटाखा जो है ये मकाऊ देश की मुद्रा है। तो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में दुनिया की कुल आबादी का लगभग है। ठीक है, भारत में दुनिया की कुल आबादी का लगभग कितना है? बारह परसेंट, चौदह परसेंट, पंद्रह परसेंट, सत्रह परसेंट। तो यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का वो हो जाएगा सत्रह परसेंट। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल राइट आंसर था। नेक्स्ट था, वह कौन सा सर्वोच्च पर्वत शिखर है जो पूरी तरह से भारत में स्थित है? कंचनजंगा, नंदा देवी, केटू या कामेट। तो यहाँ पर जो राइट आंसर होगा इस क्वेश्चन का वो हो जाएगा नंदा देवी। ये भारत में पूरी तरह से यहाँ पर स्थित है, ऑप्शन नंबर बी नंदा देवी पर्वत। ठीक है, तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, नीलम संजीवा रेड्डी भारत के चौथे राष्ट्रपति हैं। ठीक है, ये पूछा है पाँचवें, छठवें, सातवें या आठवें। तो यहाँ पर जो राइट आंसर होने वाला है दोस्तों वो हो जाएगा छठे राष्ट्रपति थे। ठीक है, नीलम संजीवा रेड्डी भारत के, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट आंसर था। नेक्स्ट था, भारत के राष्ट्रपति द्वारा चरित्र को बदले बिना सजा की मात्रा को कम करना अनुच्छेद बहत्तर को क्या कहा जाता है? दंड विराम, क्षमादान, क्षमादान। ठीक है, इसको क्षमादान कहेंगे तो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट आंसर होगा इस क्वेश्चन का। नेक्स्ट क्वेश्चन था, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत उपराष्ट्रपति का चुनाव होता है? चौवन, तिरसठ, छाछठ या चौहत्तर? तो यहाँ पर जो राइट आंसर होगा दोस्तों इस क्वेश्चन का वो हो जाएगा छाछठ। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, आर्टिकल छाछठ। ओके, उसके बाद से नेक्स्ट देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन था, भारतीय संविधान का भाग सेकंड किससे संबंधित है? नागरिकता, मौलिक अधिकार, राज्य की नीति निर्देशक सिद्धांत या संघ। तो यहाँ पर जो भाग सेकंड है दोस्तों वो संबंधित है आप लोगों का नागरिकता से, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट आंसर था इस क्वेश्चन का। नेक्स्ट क्वेश्चन था, कौन सी अनुसूची के तहत अनुसूचित क्षेत्रों और अनुसूचित जनजातियों के प्रशासन और नियंत्रण के लिए प्रावधान किए गए हैं? तो कौन सी अनुसूची है दोस्तों? वो हो जाएगा आप लोगों का पांचवी अनुसूची। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट आंसर था इस क्वेश्चन का। उसके बाद से दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन था, पंचायती राज को पहली बार 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को डैश जिले में पेश किया गया था। तो कहाँ पर पेश किया गया था सबसे पहले? तो यहाँ पर दोस्तों आप लोगों का जो नागौर है ये बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। नागौर में 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को पेश किया गया था। तो ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन था, निम्न में से कौन सा वेब ब्राउजर नहीं है? Google, Firefox, Mozilla, Firesoft, Microsoft Edge या नेटस्केप नेविगेटर। तो कौन सा वेब ब्राउज़र नहीं है ये पूछा है। तो यहाँ पर जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो हो जाएगा गूगल। ये एक वेब ब्राउज़र नहीं है, बाकी ये तीनों वेब ब्राउज़र हैं, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन था, निम्न में से कौन सा अस्थायी मेमोरी या अस्थिर मेमोरी के रूप में जाना जाता है? रैम, रोम, ब्लू रे या हार्ड डिस्क, ठीक है। तो यहाँ पर जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो हो जाएगा रैम, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन था, एक गीगाबाइट कितने मेगाबाइट बाइनरी के बराबर होता है? तो एक हज़ार चौबीस बाइनरी के बराबर होता है, ठीक है। यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन था, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में डैश टैब में सबसे अधिक उपयोग की जाने वाली जैसे कि फॉन्ट और फॉन्ट, ठीक है, विशेषताओं को बदलने, अनुच्छेदों को अनुकूलित करने, शैलियों का उपयोग करने और पाठ को ढूंढने और बदलने के लिए उपकरणों की विशेषता होती है। तो यहाँ पर जो इसका राइट आंसर था दोस्तों वो था होम। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन था, उन्नीस सौ तिरालीस में जे डब्ल्यू माचली और जे प्रेस्पर इकर्ट द्वारा बिना किसी भी यांत्रिक हिस्सों के बनाए गए पहले कंप्यूटर को क्या कहा गया था? ENIAC, mark first, mark second या इडवैक। तो यहाँ पर जो राइट आंसर इस क्वेश्चन का था वो था इनायक। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर था। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, उत्तर प्रदेश में कौन से शहर को चर्मोद्योग की राजधानी के रूप में जाना जाता है? आगरा, कानपुर, इटावा या सीतापुर, ठीक है। तो यहाँ पर जो इसका राइट आंसर था दोस्तों वो था कानपुर। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी जो है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन था, दिवाली के दौरान बुंदेलखंड के अहिर समुदाय द्वारा कौन सा नृत्य किया जाता है? छपैली, पाई डंडा, भगौड़िया या नटवाड़ी, ठीक है। तो यहाँ पर जो राइट आंसर इस क्वेश्चन का वो हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा पाई डंडा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर था। नेक्स्ट था, सफ़ेद धागे का उपयोग करके कपड़े पर की गई प्रसिद्ध कढ़ाई को क्या कहते हैं? चिकनकारी, गोटा, जरदोज या जरी। तो उसे बोलते हैं दोस्तों चिकनकारी। यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए जो है इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर था।
नेक्स्ट क्वेश्चन था, दिए गए विकल्पों में से गलत जिला मुख्यालय वाली जोड़ी का चयन करें। अमेठी, गौरीगंज, सोनभद्र, राबर्टगंज, कुशीनगर, पडरौना, कौशाम्बी, वैशाली। तो यहाँ पर दोस्तों पूछा गया है गलत जिला मुख्यालय वाली जोड़ी का चयन करना है, मतलब गलत को चयन करना है। तो चारों ऑप्शन में जो गलत हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा option number D, Kaushambi, Vaishali, ठीक है। उसके बाद से दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, उत्तर प्रदेश के निम्न में से कौन से जिले की सीमा मध्य प्रदेश के साथ साझा नहीं करती है? इलाहाबाद, मिर्जापुर, इटावा या अलीगढ़। तो यहाँ पर जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो हो जाएगा Aligarh, option number D. Okay, next देखते हैं, नीति आयोग द्वारा शुरू की किए गए रैंकिंग तंत्र में उत्तर प्रदेश के कितने जिलों को महत्वाकांक्षी के रूप में पहचाना गया? आठ, पाँच, बारह, दस। तो यहाँ पर जो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों वो हो जाएगा आठ, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन था, जनवरी 2018 में गौतम बुद्ध विश्वविद्यालय नोएडा में आयोजित बाईसवें राष्ट्रपति युवा समारोह का विषय क्या था? तो जो विषय था दोस्तों वो था संकल्प से सिद्धि, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट आंसर था इस क्वेश्चन का। नेक्स्ट क्वेश्चन था, उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा शुरू किया गया दस्तक अभियान निम्न में से किससे संबंधित है? ठीक है, तो ये जो दोस्तों दस्तक अभियान है ये संबंधित है दोस्तों जापानी एंसेफलाइटिस का उन्मूलन से। ठीक है, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन था, यहाँ पर थोड़ा छोटा कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन था, कौन सा विकल्प उत्तर प्रदेश के शहरों में से उन नदियों के साथ मेल खाता है जिनके किनारे वे शहर स्थित हैं? गंगा, गंगा किससे मेल खाता है? तो यहाँ पर दोस्तों चार ऑप्शन थे। ठीक है, तो इसको कौन सा इसमें हो जाएगा देख लेते हैं। तो वो हो जाएगा दोस्तों आप लोगों का गंगा का हो जाएगा, आप लोगों का गंगा बिठूर हो जाएगा, राप्ती, राप्ती हो जाएगा आप लोगों का गोरखपुर में है। उसके बाद से यहाँ पर गोमती जो है सी, ये हो जाएगा जौनपुर, साई, साई हो जाएगा बिठूर, सॉरी प्रतापगढ़। ठीक है, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा आप लोगों का बिल्कुल राइट आंसर। ठीक है, इस क्वेश्चन का। उसके बाद से दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन था, जुलाई 2018 की स्थिति अनुसार उत्तर प्रदेश में सबसे लंबी ऊंचाई वाली सड़क कहाँ से कहाँ तक फैली है? ठीक है, तो ये फैली है दोस्तों आप लोगों की यहाँ पर यूपी गेट से गाज़ियाबाद में राजनगर विस्तार है इसका। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी जो है इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर था। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं, भारत में सिक्कों की ढलाई का एकमात्र अधिकार किसके पास है? भारतीय स्टेट बैंक, भारतीय रिजर्व बैंक, भारत सरकार, भारत की सुरक्षा मुद्रण और मीटिंग निगम लिमिटेड। तो इसका अधिकार किसके पास है? तो ये है दोस्तों आप लोगों का भारत सरकार के पास। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर था। नेक्स्ट था, जनगणना 2011 के अनुसार भारत का तीसरा सबसे अधिक आबादी वाला राज्य कौन सा है? तो तीसरा सबसे अधिक आबादी वाला जो राज्य हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा पश्चिम, सॉरी यहाँ पर बिहार। ऑप्शन नंबर डी जो है वो बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, इस क्वेश्चन का। उसके बाद से दोस्तों नेक्स्ट देखते हैं, तो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, भारत में बैंकिंग लोकपाल के बारे में कौन सा कथन सही है? ठीक है, तो यहाँ पर जो सही हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा option number A, banking Lokpal reserve bank of India द्वारा नियुक्त एक वरिष्ठ अधिकारी है जो ग्राहकों की शिकायतों का समाधान करता है। तो ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर था। उसके बाद से दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, तो नेक्स्ट क्वेश्चन था, सोलह सत्रह जुलाई दो को मस्कट में आयोजित भारत ओमान संयुक्त व्यापार परिषद के आठवें सत्र का नेतृत्व किसने किया? सुरेश प्रभु, डॉक्टर वीरेंद्र कुमार, मेनका संजय गांधी, राजनाथ। तो यहाँ पर जो राइट आंसर होगा दोस्तों इस क्वेश्चन का वो हो जाएगा Suresh Prabhu. Option number A बिल्कुल राइट आंसर था इस क्वेश्चन का। नेक्स्ट था, इस योजना का क्या नाम है जिसका उद्देश्य घरेलू उपभोक्ताओं को एलईडी बल्ब प्रदान करना है, जिसमें मार्च 2019 तक 770 मिलियन उद्दीप्त बल्बों को एलईडी बल्बों के साथ बदलना है। ठीक है, तो उसे बोलते हैं दोस्तों उजाला योजना। तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। नेक्स्ट था, महिला एक विम्बलडन टेनिस खिताब 2018 किसने जीता? तो ये जीता, इसको किसने जीता था दोस्तों? तो इसे जीता था एंजेलिक केरबर ने। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर था। नेक्स्ट था, जुलाई 2018 में बैंकॉक में आयोजित Thailand open world tour super 500 badminton tournament महिला एकल किसने जीता? नाओमी ओकुहारा, पीवी सिंधु, साइना नेहवाल या झांग बेईवेन। तो ये जीता था दोस्तों Nozomi Okuhara. Option number A बिल्कुल राइट आंसर था इस क्वेश्चन का। नेक्स्ट था, फ्रांस की रूस में 2018 फीफा जीत के बाद खिलाड़ी और प्रबंधक के रूप में विश्व कप जीतने वाला तीसरा व्यक्ति बन गया था। तो तीसरा व्यक्ति कौन बन गया था? तो वो बना था Didier Deschamps. Option number C बिल्कुल राइट आंसर। नेक्स्ट, भारत में आमों का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है, ये पूछा गया था, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो ये है दोस्तों Uttar Pradesh. Option number D बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद से पूछा गया था APEDA का विस्तृत रूप क्या है, तो इसका जो विस्तृत रूप हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा यहाँ पर आप लोगों का ये हो जाएगा agriculture and processed food product export development authority. ठीक है, तो ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल राइट आंसर था। नेक्स्ट था, किसानों को लाभ पहुंचाने हेतु कृषि उपज के सहकारी विपणन को बढ़ावा देने के उद्देश्य से निम्न में से किसको स्थापित किया गया? तो किसको स्थापित किया गया था दोस्तों? ये नाफेड को स्थापित किया गया था। नेक्स्ट था, डैश कृषि के ग्रीन हाउस का एक तरीका है जहां उन्नत ग्रीन हाउस प्रौद्योगिकी जैसे हाइड्रोपोनिक्स और एरोपोनिक्स का उपयोग करके शहरों में बहुमंजिला इमारतों के अंदर वाणिज्य रूप से व्यवहार्य फसलों की खेती की जाती है। तो ये है दोस्तों आप लोगों का इसका जो राइट आंसर वो हो जाएगा लंबवत खेती, वर्टिकल फार्मिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन था, ज्ञान प्राप्त करने के बाद गौतम बुद्ध को किस रूप में जाना गया? तो बुद्ध के रूप में जाना गया। तो ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन था, सम्राट अशोक का कौन सा शिलालेख कलिंग पर उनके विजय का उल्लेख करता है? तो कौन सा शिलालेख है दोस्तों? वो है दोस्तों आप लोगों का तेरहवां शिलालेख। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर था। नेक्स्ट था, हड़प्पा सभ्यता के एक हिस्से लोथल की खुदाई की खोज किसने की थी? तो इसकी जो खुदाई की खोज की थी दोस्तों वो किया था यहाँ पर एस आर राव ने। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट आंसर था। महाभारत में वर्णित कुरुक्षेत्र की लड़ाई कितने दिन तक लड़ी गई थी? तो ये लड़ी गई थी दोस्तों 18 दिनों तक। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट आंसर था इस क्वेश्चन का। नेक्स्ट था, कनिष्क प्रथम के शासनकाल के दौरान कौन सा प्रसिद्ध आयुर्वाद आयुर्वेद विद्वान रहता था? पराशर, सुश्रुत, चरक या धन्वंतरी। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर था दोस्तों वो था चरक। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट आंसर था। नेक्स्ट था, तारीख़ फिरोज शाही के लेखक डैश हैं। तो इसके जो लेखक हैं ठीक है, तारीख़ फ़िरोज़ शाही के, वो हो जाएंगे दोस्तों आप लोगों के Ziauddin Barani, option number A बिल्कुल राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन था, निम्न में से किन्होंने अठारह सौ सत्तावन के सिपाही विद्रोह को विद्रोह नहीं कहा है? John Lawrence, Karl Marx, R C Majumdar, Syed Ahmad Khan. तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा आप लोगों का कार्ल मार्क्स। तो ऑप्शन नंबर बी जो है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। जो जीके सेक्शन से लास्ट क्वेश्चन था वो था मुस्लिम लीग के लाहौर सत्र में पाकिस्तान की मांग डैश में की गई थी, उन्नीस सौ बत्तीस, उन्नीस सौ छत्तीस, उन्नीस सौ चालीस, उन्नीस सौ बयालीस। तो ये मांग कब की गई थी? तो ये मांग जो थी दोस्तों उन्नीस सौ चालीस में की गई थी। तो ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर दोस्तों जीके सेक्शन से पचास क्वेश्चन समाप्त होते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर मैंने हिंदी के पचास क्वेश्चन और जीके के पचास क्वेश्चन इस वीडियो में सॉल्व करवाया। बाकी बचा रीजनिंग सेक्शन से जो पचास क्वेश्चन है उसको मैं अगले पार्ट में, अगले वीडियो में सॉल्व करवाऊँगा, इसलिए मैं इस वीडियो में उसको ऐड नहीं कर रहा हूं ताकि वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो। ठीक है, तो आप लोग इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके उस वीडियो का लिंक मैं दे दूंगा। ठीक है, आप लोग रीजनिंग को देख सकते हो वहां से। ठीक है, तो उम्मीद करता हूं आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी होगी। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर अगर आप लोग नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। ठीक है, तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में एक ऐसे इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।